नमस्कार दोस्तों, कांच यानी दर्पण जिसमें हम अपना प्रतिबिंब देखते हैं, जो कभी झूठ नहीं बोलता। सभी लोग कांच को टूटना अशुभ ही मानते हैं और माने भी क्यों नहीं, कांच टूटने से सभी कार्य जो बिगड़ जो जाते हैं। आज मैं आपको कांच के टूटने से होने वाले शुभ और अशुभ संकेतों के बारे में वैज्ञानिक एवं ज्योतिषी दोनों ही कारण बताऊंगा। कांच का टूटना घर में नकारात्मकता को लेकर आता है। इसके टूटते घर में शांति भंग हो जाती है। घर में जब अचानक से कांच टूट जाए तो इसका संकेत यह है कि घर में किसी तरह की कोई विपदा आने वाली है। कांच का टूटना घर की आर्थिक स्थिति को भी कमजोर बनाता हुआ है। टूटा हुआ कांच घर में रखने से घर की स्थितियां बिगड़ जाती है। इसीलिए जब भी घर में यदि कोई कांच टूट जाए तो तुरंत इसे घर के बाहर फेंक दें, क्योंकि कांच टूटने से अपशकुन होता है और इसकी वजह से घर के किसी परिजन की स्वास्थ्य की भी खराब होने की खबर सुनी जा सकती है। कांच टूटने से घर के सदस्यों में आपस में संबंध खराब हो जाते हैं, वो बात बात पर आपस में लड़ाई झगड़ा करने लगते हैं। कांच टूटना हमारी ख्याति के लिए, हमारी प्रसिद्धि के लिए, हमारी गुडविल के लिए भी नुकसानदायी साबित होता है। इसकी वजह से हमारी गुडविल खराब हो सकती है। vastu के अनुसार व्यक्ति जब कांच के अंदर अपना प्रतिबिंब देखता है तो उसे शीशे में अपने प्रतिबिंब के साथ ही साथ अपनी आत्मा भी दिखाई देती है। कांच टूटने का अर्थ है आत्मा का मर जाना। इसके नकारात्मक प्रभाव से, नेगेटिव एनर्जी से बचने के लिए व्यक्ति को तुरंत अपना चेहरा पानी से भरे किसी कुंड या बर्तन में देखने लेना चाहिए। यदि आप के घर में यदि कोई कांच टूट जाता है तो तुरंत अपना चेहरा किसी पानी से भरे बर्तन में देख लें, जिससे इसके नेगेटिव प्रभाव से बचा जा सकता है। घर के किचन में भी कांच के बर्तन या गिलास आदि इस्तेमाल किए जाते हैं। कहते हैं कांच में आत्मा की नेगेटिव हिस्सों को कैद करने की शक्ति होती है, इसीलिए जब कांच टूटता है तो उसे बुरा माना जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि जब कांच टूटेगा तो कांच में कैद मौजूद नेगेटिव एनर्जी होगी वो आज़ाद हो जाएगी। जिस तरह से टूटे हुए बर्तन में खाना ना खाने की सलाह दी जाती है, उसी प्रकार टूटे हुए कांच की गिलास को घर में रखना भी अशुभ बताया गया है। इसके कारण ऊर्जा का ह्रास माना जाता है। लोगों का मानना है कांच जब टूट जाए तो उसके टुकड़ों को चंद्रमा की रोशनी में जमीन के अंदर भीतर दबा देना चाहिए। ऐसा इसलिए जिससे उन पर किसी प्रकार की कोई विपत्ति ना आए। आप चाहे तो शाम के समय इन कांच के टुकड़ों को बाहर किसी जमीन में दबाकर आ सकते हैं। दर्पण इंसान का प्रतिबिंब है और मनुष्य के जीवन का अहम हिस्सा भी है, जिसमें हम अपने अक्स को देखते हैं। भारतीय संस्कृति में कांच का टूटना अपशकुन या किसी अनहोनी घटना का संकेत देखकर जोड़ा ही गया है। कई जगहों पर ऐसी भी मान्यता है शीशा तोड़ने वाले इंसान की आत्मा उसके अंदर फंस जाती है, यानी कि कभी गलती से भी आपको जानबूझकर कभी किसी शीशे को नहीं तोड़ना चाहिए। इसके अलावा सपने में शीशे का टूटना या कांच का टूटना देखना किसी दुर्घटना का संकेत माना जाता है। असल ज़िंदगी में भी हाथ से यदि कोई कांच की गिलास टूट जाए तो कोई षड्यंत्र, शक या पारदर्शिता से जोड़ा जाना चाहिए। यानी अचानक से यदि आपके हाथ में यदि कोई गिलास छूट जाए तो समझ लीजिए आपके पीछे अवश्य आपके खिलाफ कोई षड्यंत्र रचा जा रहा है।
घर में कांच के बर्तन टूटने पर किसी सफाई कर्मचारी को नमक देने से भी आने वाली मुसीबत को टाला जा सकता है। यदि अचानक से यदि आपके घर में यदि कोई कांच का बर्तन टूट जाए तो आप जल्द से जल्द नमक की थैली किसी कर्मचारी को दे दें। वास्तु के अनुसार सुबह उठते अपना चेहरा आईने में देखने के लिए मना किया गया है। ऐसा इसलिए क्योंकि इससे सुबह हमारा जो चेहरा आता है उसमें नेगेटिव एनर्जी जल्दी ग्रहण कर लेता है कांच। इसलिए सुबह उठते अपना चेहरा ना दें, ना देखें, बल्कि चेहरे को पहले साफ पानी से धोएं, ठंडे पानी से, इसके बाद ही अपने चेहरे को कांच में देखें। पति पत्नी को सोती हुई छवि भी अगर आईने में दिखाई देती है तो उनके तलाक का कारण बन जाती है। इस बात का भी आप अवश्य ध्यान रखें। वास्तु के अनुसार शीशा हमेशा उत्तर या पूर्व दिशा पर ही लगाना शुभ माना गया है। इसके अलावा यदि आप गलती से भी शीशे को दक्षिण या पश्चिमी दिशा में लगाते हैं तो भी ये अशुभ संकेत है। तो मेरे प्रिय मित्रों, ये थी कांच टूटने को लेकर बताए गए उनके संकेत, और यदि कांच टूट जाता है उनके अशुभ प्रभाव से बचने के लिए क्या उपाय करने हैं वो भी मैंने आपको इस वीडियो के अंतर्गत बताया है। ऐसी दिलचस्प जानकारी आप लोगों को मिलती रहे, इसीलिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।